Hello everyone, welcome to Agri Coaching India Academy. हाल ही में UPCATET 2022 का जो बाउचर रिलीज़ हुआ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। UPCATET Uttar Pradesh combined agriculture technology entrance test, जो कि आपको B S C agriculture, M S C agriculture और पी एच डी एग्रीकल्चर के डिफरेंट सब्जेक्ट से आपकी डिग्री को कंप्लीट कराता है। उत्तर प्रदेश में चार यूनिवर्सिटी है, चार यूनिवर्स-, चार यूनिवर्सिटी है जो ये एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट कराती है। तो आज हम बात करेंगे इसके पूरे बाउचर के बारे में। मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स बताऊंगा, कब आपका एग्ज़ाम होगा और, अ, लास्ट डेट क्या है फॉर्म भरने की। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि आपको इसमें बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी, जिससे आप अपने फ़ोटो का फॉर्मेट वगैरह अच्छे से अपलोड कर पाएंगे। अ, किस टाइप का फ़ोटो आपको अपलोड करना है ये भी आपको इसी वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, इसमें उत्तर प्रदेश की चार अलग-अलग यूनिवर्सिटी हैं जो आपकी डिग्री कंप्लीट कराती हैं। सो फर्स्ट यूनिवर्सिटी है Banda university of agriculture and technology, Banda UP. तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं, जो इसकी लोकेशन वगैरह दी गई है। और नेक्स्ट यूनिवर्सिटी है जो इसमें डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज हैं बांदा यूनिवर्सिटी में, ये एक बार आप पढ़ लीजिएगा, सॉरी ये आप एक बार पढ़ लीजिएगा। ये डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज दिए गए हैं। और नेक्स्ट यूनिवर्सिटी है, नेक्स्ट यूनिवर्सिटी है आपकी, नेक्स्ट यूनिवर्सिटी है आचार्य नरेंद्र देव, आचार्य नरेंद्र टेक्नोलॉजी, नरेंद्र देव वाह टेक्नोलॉजी एंड ये देखिए कुमारगंज अयोध्या, ये यूनिवर्सिटी है। इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज हैं, ये आप पूरे वाउचर में पढ़ लीजिएगा। चलिए मैं आपको इम्पोर्टेंट डेट बता दूं जिससे आपको, अ, एग्ज़ाम की डेट पता लग जाए। और एक इम्पोर्टेंट, एक इम्पोर्टेंट और है इसमें जो फेलोशिप के रिगार्डिंग है। देखिए लिस्ट ऑफ स्कॉलरशिप। देखिए अगर आप university merit scholarship for UG और पीजी पीएचडी स्टूडेंट है तो variable as per rules concentrated university, जो यूनिवर्सिटी के रूल हैं उसके तहत आपको यूनिवर्सिटी मिलेगी। और अगर यूसीजी के फेलोशिप आपको मिलती है तो आपको ये देखिए पच्चीस हज़ार पर मंथ आपके मिलेंगे। इनमें से दो स्कॉलरशिप है, एक तो राजीव गांधी नेशनल फेलोशिप जो for S C S T P H D student के लिए है, और एक है D S T inspire fellowship. और तीसरी यूनिवर्सिटी है, सॉरी तीसरी जो फेलोशिप मिलती है वो आई सी आर के रिगार्डिंग मिलती है। जो आई सी आर का J R F S R F का टेस्ट होता है उसमें क्वालिफाई करने के बाद अगर आपको यूनिवर्सिटी मिलती है तो उनके अंतर्गत ही आपको फेलोशिप मिलेगी। अगर आप जे आर एफ करते हैं, जूनियर रिसर्च फेलोशिप करते हैं, सॉरी अगर आप जूनियर रिसर्च फेलोशिप करते हैं, ये देखिए अगर आप जूनियर रिसर्च फेलोशिप करते हैं तो आपको आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये पर मंथ मिलेंगे। आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये पर मंथ मिलेंगे। और अगर आप सीनियर रिसर्च फेलोशिप जो कि पीएचडी के लिए एंट्रेंस होता है उसमें आपको बारह हज़ार रुपये पर मंथ और दो साल के बाद पूरे चौदह हज़ार रुपये पर मंथ मिलेंगे। और ऐसे इसमें दो तीन स्कॉलरशिप और भी हैं जो आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। ये देखिए नेशनल टैलेंट स्कॉलरशिप ये अलग अलग है, अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करते हैं तो आपको मिलेंगे। एक ये ये स्कॉलरशिप है यूपी मंडी, सॉरी ये यूपी मंडी प्रसिद्ध scholarship for UG PG PhD student. इसमें यूजी के लिए तीन हज़ार रुपये पर मंथ मिलते हैं और पीएचडी के लिए छः हज़ार रुपये पर मंथ मिलते हैं। तो आप इसे भी ले सकते हैं, ये आपके परसेंटेज के अकॉर्डिंग मिलती है। तो चलिए आगे देखते हैं। देखिए ये इम्पोर्टेंट डेट है एग्ज़ाम की जो कि आपको पता होनी चाहिए। कार्य विवरण एवं महत्वपूर्ण तिथियाँ। देखिए फॉर्म ऑनलाइन करने के आवेदन करने की तिथि जो है वो एक मार्च से एक मार्च से तीस अप्रैल तक है। एक मार्च से तीस अप्रैल तक आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये देखिए, और ऑनलाइन फ़ीस जमा करने की अंतिम तिथि दो मई दो हज़ार बाईस है। दो मई दो हज़ार बाईस ये आपको याद रखनी है। दो मई दो हज़ार बाईस है। और आपके अगर फॉर्म में कोई गलती होगी, संशोधित करना है, करेक्शन करना है, तो आप एक से लेकर पाँच मई दो हज़ार बाईस तक कर सकते हैं। आपके प्रवेश पत्र जो डाउनलोड होंगे वो एक जून 2022 से स्टार्ट होंगे। और आपकी जो एग्ज़ाम डेट है, ये, ये देखिए प्रवेश तिथियाँ जो है 16 से लेकर 17 जून 2022 में होंगी। और आपकी जो रिज़ल्ट है वो 30 जून तक डिक्लेयर हो जाएगा। 30 जून को आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर होगा।
तो ये काफ़ी याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। वन जस्ट मिनट, ये डेटा आप याद रखिएगा या नोट कीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या है इसमें। और आपके एग्ज़ाम होने के बाद जो एग्ज़ाम होने के बाद जो आपकी काउंसलिंग होगी उसमें देखिए उसकी जो ये स्नातक जो यूजी के लिए है संभावित डेट है वो ऑनलाइन काउंसलिंग ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए जो रजिस्ट्रेशन होगा तीन से लेकर छः जुलाई 2022 तक होगा। और चॉइस फिलिंग यानी इसका मतलब यूनिवर्सिटी की आप अपनी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। इसी तरह ये स्नातक की है और इसमें आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और क्या क्या दिया हुआ है। और ये जो है ये पीजी के लिए है, ये पीजी के लिए है, इसे भी आप अच्छे से देखिएगा। अगर आप पीजी करना चाहते हैं तो आप इसे देख लीजिएगा। देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की काउंसलिंग के लिए आठ से लेकर ग्यारह जुलाई और इसी तरह डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक्सेट्रा जो भी अलग अलग इसमें रिक्वायरमेंट होगी वो अलग अलग होती हैं, तो ये भी अच्छे से देखिएगा। और इसी तरह जो है ये पीएचडी पीएचडी के लिए है, इसी तरह ये पीएचडी के लिए है। ये देखिए पीएचडी पाठ्यक्रम जो कैंडिडेट पीएचडी करना चाहते हैं इसमें भी ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन जो है सात से लेकर दस अगस्त। ये लेट इसलिए होता है, कई यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जिनका रिज़ल्ट काफ़ी देर में डिक्लेयर होता है, तो इसलिए सात अगस्त तक आप इनकी काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू होगा और आप चॉइस फिलिंग जो कर सकते हैं और लॉगिन कर सकते हैं सात से लेकर ग्यारह अगस्त तक कर सकते हैं। इसी तरह ये अलग अलग डेट हैं, इन्हें आप अच्छी तरह देख लीजिएगा। और इसमें एक स्पेशल काउंसलिंग होती है जो नंबर कई बार नहीं आता, तो स्पेशल काउंसलिंग में अगर सीटें रह जाती है तो आपका इसमें आने के चांस रहते हैं। और ये ऑनलाइन करने की जो पद्धति है, कैसे ऑनलाइन कर सकते हैं इसमें बताया गया है। ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। देखिए आवेदन पत्र भरने से पहले सूचना विवरणी का भली भांति पढ़ लें, समझ लें। इसमें अपना मोबाइल नंबर ऐड करके और ओटीपी वगैरह आता है, रजिस्ट्रेशन हो जाता है। जब आप करेंगे तो होगा। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर है। देखिए कई बार कैंडिडेट फ़ोटो सिंपल अपलोड कर देते हैं, जबकि इसमें यह दिया गया है। ये देखिए डेट मेंशन है फ़ोटो में, डेट ऑफ फ़ोटो और आधार कार्ड नंबर। आप साइबर कैफ़े या कंप्यूटर से खुद भी कर सकते हैं। इसी फ़ोटो को अपलोड करें, इसका जो साइज होगा ये होगा और फ़ोटो इकतीस जनवरी 2022 से पहले नहीं होना चाहिए। आप इसमें डेट ऑफ फ़ोटो एडिट करके डाल सकते हैं। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, कई बार आपका फॉर्म रिजेक्ट होने से हो जाता है इसकी वजह से, तो इसका ध्यान रखिएगा। और ये बोला गया है मेल आईडी खुद की डालें ताकि आपको न्यूज़ वगैरह आप तक मिलती रहे। ये अच्छे से पढ़ सकते हैं आप। अब बात कर लेते हैं इसकी आवेदन शुल्क की। आवेदन शुल्क जो फॉर्म भरने के लिए फ़ीस है वो क्या है, ये देखिए। सामान्य वर्ग, जनरल और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए जो है बारह सौ पचास रुपये है और अनुसूचित एससी और एसटी के लिए जो है वो एक हज़ार पचास रुपये फ़ीस दे होगा। ये आपको पे करनी होगी, ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म फ़ीस है। देखिए जो कैंडिडेट इस यहाँ से यूजी करना चाहते हैं, बीएससी एग्रीकल्चर से करना चाहते हैं, उनके लिए पाठ्यक्रम भी इसमें दिया हुआ है। ये आप भली भांति देखें और इसके हिसाब से तैयारी करना स्टार्ट करें। जो पीसीबी है, पीसीबी जो बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं उनके लिए जनरल नॉलेज के जो क्वेश्चन होंगे, सॉरी जो जनरल नॉलेज के क्वेश्चन होंगे, ये, ये देखिए जो जनरल नॉलेज के क्वेश्चन होंगे वे बीस क्वेश्चन होंगे और इन्होंने ग्रुप में डिवाइड किया गया है। बीस क्वेश्चन जनरल नॉलेज के होंगे जिसमें करंट अफेयर और फिजिकल वगैरह के रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो आपके फिजिक्स के क्वेश्चन होंगे फिफ्टी क्वेश्चन होंगे और जो केमिस्ट्री के होंगे वे भी फिफ्टी क्वेश्चन होंगे और जो बायोलॉजी के होंगे वो भी फिफ्टी क्वेश्चन होंगे। बेसिकली इसमें जो आपने इंटर में पढ़ा हुआ है ट्वेल्थ क्लास में वही आपसे पूछा जाएगा। टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जो टू हंड्रेड दो सौ क्वेश्चन होंगे। इसी तरह मैथ के लिए भी है, जनरल जनरल नॉलेज जो है वो बीस क्वेश्चन होंगे और जो फिजिक्स के क्वेश्चन हैं वो भी फिफ्टी क्वेश्चन होंगे और इसी तरह केमिस्ट्री और मैथ के मैथ के क्वेश्चन भी फिफ्टी और केमिस्ट्री के फिफ्टी होंगे और total number of question two hundred होंगे। <clears throat> और इसी तरह और इसी तरह जो अलग-अलग कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने इंटर किया पीजीए, ये देखिए इसमें जनरल नॉलेज के होंगे, जनरल नॉलेज के बीस क्वेश्चन होंगे और एग्री फिजिक्स के होंगे, एग्री केमिस्ट्री जो एग्रीकल्चर के स्टूडेंट है, केमिस्ट्री जूलॉजी वगैरह पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं यहाँ पर। और agronomy, animal husbandry, drying, horticulture, agri engineering वगैरह के जो क्वेश्चन है ये याद रखिएगा। जो एनिमल हस्बेंड्री के क्वेश्चन है वो टेन क्वेश्चन है और हॉर्टिकल्चर क्वेश्चन जो है वो पंद्रह क्वेश्चन है और एग्री इंजीनियरिंग के जो क्वेश्चन है वो भी टेंथ क्वेश्चन टेंथ क्वेश्चन है और स्टैटिक्स के भी टेंथ क्वेश्चन है। ऑल ओवर दो सौ क्वेश्चन होंगे। इसी तरह पीएचएस के हैं, ये आप ये अच्छी तरह देख लीजिएगा।
और और इसमें जो जब आप फॉर्म फिल करेंगे पर स्नातक के लिए एमएससी कैंडिडेट, उसमें आपसे एक कोड पूछेगा, जिस कोड से, जिस सब्जेक्ट से आपको एमएससी में करना चाहते हैं, तो ये कोड आप याद रखिएगा। ये यहाँ से देख कर आप फिल कर सकते हैं। अगर एमएससी एजी आपको हॉर्टिकल्चर डालना है तो एम ए जी कोड छः फिल करना होगा। अगर आप एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, फूड प्रोसेसिंग या इंजीनियरिंग के तो आपको एम टी ए अपलोड करना होगा, और एम एस सी फॉरेस्ट्री से हैं तो इसी तरह आपको ये फिल करने होंगे, आप अच्छे से याद रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं एमएससी के सिलेबस के बारे में। एमएससी का सिलेबस कितना वाइड है इसका और कितने क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन आते हैं। देखिए जो एमएससी होम साइंस से है उनके लिए भी कैपेबल है एमएससी हॉर्टिकल्चर वगैरह से करने के लिए। इसमें जो है ये देखिए, ये एग्ज़ाम के कोड हैं इसी तरह, और जनरल जो नॉलेज है वो 25 क्वेश्चन आते हैं जनरल नॉलेज के। फूड न्यूट्रिशन जो आपने पढ़ा होगा 35 क्वेश्चन, और होम मैनेजमेंट के 35 क्वेश्चन, और चाइल्ड डेवलपमेंट के भी इसमें 34 क्वेश्चन मिलते हैं। इसी तरह होम साइंस एक्सटेंशन एजुकेशन 34 क्वेश्चन, और क्लोथिंग एंड टेक्सटाइल्स 32 क्वेश्चन, और स्टैटिक्स के जो है आपको 5 क्वेश्चन मिलते हैं। इसी तरह ऑल ओवर 200 क्वेश्चन का सेट आपको देखने को मिलता है। इसी तरह M S C A G O जो हॉर्टिकल्चर से करना चाहते हैं उनके लिए कोड जो है एम ए जी, ये देखिए M S C A G code और एम ए जी। उनके लिए जनरल नॉलेज है जो आपने B S C में पढ़ा होगा। 25 क्वेश्चन आपको जनरल नॉलेज के देखने को मिलेंगे, जिनमें से अलग अलग सब्जेक्ट के होंगे। एग्रोमेट्रोलॉजी के 15 क्वेश्चन होंगे और हॉर्टिकल्चर के जो क्वेश्चन होंगे वो 25 क्वेश्चन होंगे। सॉइल साइंस के जो क्वेश्चन होंगे वो 9 क्वेश्चन होंगे, और एग्री इंजीनियरिंग के जो क्वेश्चन होंगे वो आपके भी 9 क्वेश्चन होंगे, और animal animal husbandry and drying 9 question, और एग्री एग्री बायोकेमिस्ट्री के 9 क्वेश्चन, और जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग 11 क्वेश्चन। इसी तरह एक्सटेंशन एजुकेशन के भी 9 क्वेश्चन, और आल मिलाकर इसी तरह आपका अलग अलग डिफरेंट है, आप देख लीजिएगा। और आपके number of total number of question 200 200 बनते हैं।
इसी तरह जो कैंडिडेट एम वी एस सी कर रहे हैं, एम वी एस कर रहे हैं, वेटनरी साइंस से करना चाहते हैं, उनके लिए इसी तरह सिलेबस दिया गया है, ये भी आप अच्छे से देख लीजिएगा। इसमें भी नंबर ऑफ दो सौ टू हंड्रेड दिए हुए हैं और अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग क्वेश्चन दिए हुए हैं, ये भी आप देख लीजिएगा अच्छे से। इसी तरह जो कैंडिडेट एम टेक वगैरह करना चाहते हैं उनके लिए भी इसी विवरण तालिका में सब कुछ दिया हुआ है, ये भी आप अच्छे से देख लीजिएगा। जो कैंडिडेट एम टेक वगैरह करना चाहते हैं उनके लिए इस तरह का ये दिया गया है, ये भी अच्छे से देख लीजिएगा आप। और जो फॉरेस्ट्री के रिगार्डिंग आप करना चाहते हैं, कैंडिडेट है फॉरेस्ट्री वगैरह के लिए, उनके लिए भी यह पाठ्यक्रम आपको तय किया हुआ है। और फिशरीज जो मछली पालन वगैरह से करना चाहते हैं सबके लिए, एम बी एग्री बिजनेस के लिए भी जनरल नॉलेज के सत्तर क्वेश्चन और general English high school and standard के ये देखिए सौ क्वेश्चन का होगा, ये भी इम्पोर्टेंट है। देखिए जो पीएचडी कैंडिडेट है, पीएचडी के लिए करना चाहते हैं तो इसमें आपको दर्शाया गया सत्रह छः दो हज़ार बाईस को आपकी परीक्षा आयोजित की जाएगी। और परीक्षा जो पाठ्यक्रम है इसका सिलेबस है वो अलग-अलग है, जैसे कि एग्री केमिस्ट्री और आप सॉरी जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो कोड आपसे पूछेगा, तो आप इस तरह से आपका कोड दिए गए हैं, आप अच्छे से देख सकते हैं, मेंशन है, आप अच्छे से देख सकते हैं। इसी तरह ही कोड दिए गए हैं। पीएचडी जैसे हॉर्टिकल्चर वगैरह से हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं। और अब बात करते हैं इसकी, और अब बात करते हैं इसके सिलेबस की। सिलेबस क्या है? पीएचडी पाठ्यक्रम का जो सिलेबस है, जैसे पीएचडी एग्रीकल्चर से नॉर्मल पीएचडी एग्रीकल्चर से करना चाहते हैं उनके लिए जो एमएससी में उन्होंने पढ़ा होगा कोड उनके लिए चौदह है। और जनरल नॉलेज जो है इसमें बीस क्वेश्चन होंगे जनरल नॉलेज के, स्टैटिक्स के भी बीस क्वेश्चन होंगे और जो आपका सब्जेक्ट है वो उसके साठ क्वेश्चन होंगे। ऐसे ही पीएचडी हॉर्टिकल्चर के हैं, पीएचडी हॉर्टिकल्चर के हैं, इसका कोड जो है फिफ्टीन है। और इसी तरह आप इसके भी जनरल नॉलेज के बीस क्वेश्चन आएंगे, स्टैटिक्स जो कि एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा बीस, और जो आपका सब्जेक्ट होगा उसके साठ क्वेश्चन होंगे। इसी तरह डिफरेंट डिफरेंट इसमें, इसी तरह डिफरेंट डिफरेंट दिए गए हैं।
पीएचडी होम साइंस से है, पीएचडी वेटनरी से है और पीएचडी एग्री इंजीनियरिंग फॉरेस्ट्री, और ये डिफरेंट डिफरेंट इसमें सारे दिए गए हैं, आप अच्छे से देख लीजिएगा। इसी तरह है बेसिकली एक बात कॉमन है, सभी सब्जेक्ट के जो सिलेबस है उसमें बीस नंबर की जनरल नॉलेज पूछी गई है और बीस नंबर की स्टैटिक्स। तो याद रखिएगा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो अच्छे से आप एक बार समराइज़ कीजिएगा पूरी विवरण और तब आप फॉर्म फिल कीजिएगा और अपनी तैयारी स्टार्ट कीजिएगा। हम बात करते हैं परीक्षा की तिथि और समय, जो टाइम होगा। देखिए स्नातक के लिए जो यूजी के लिए है उनकी सोलह तीन घंटे का पेपर होगा और सोलह छः दो हज़ार बाईस में नौ बजे, सुबह नौ बजे से बारह बजे एग्ज़ाम होगा। इसी तरह एमएससी मास्टर डिग्री के लिए सत्रह तारीख को एग्ज़ाम होगा, याद रखिएगा सत्रह तारीख को एग्ज़ाम होगा। और पीएचडी के लिए सत्रह तारीख को ही एग्ज़ाम होगा और याद रखिएगा पीएचडी के लिए दो घंटे एग्ज़ाम के हैं और जो एमबीए करना चाहते हैं उनके लिए दो घंटे का एग्ज़ाम है, ये भी सत्रह तारीख को ही होगा। अगर बात करें इसके मूल्यांकन जो UPCATET 2022 के अलग अलग हैं, हाँ, नेगेटिव मार्किंग की तीन अंक पर अगर आपके तीन अंक गलत हैं तो आपका एक अंक वन बाई थ्री की आपकी नेगेटिव मार्किंग है। और कट ऑफ की बात करते हैं इसकी, तो अलग अलग जो रिजर्वेशन है आपका वो अलग अलग मिलेंगे। तो इसमें ऑल ओवर रैंक की बात है, रैंक के अनुसार ही आपका एडमिशन होगा। यहाँ से आप नंबर ऑफ सीट देख सकते हैं, कितनी सीट कितनी कौन सी यूनिवर्सिटी में है। जैसे B S C hons agriculture university campus की है, ये देखिए अलग अलग यूनिवर्सिटी दी है। कानपुर की यूनिवर्सिटी है, ये अयोध्या यूनिवर्सिटी है, ये मेरठ की यूनिवर्सिटी है और ये बांदा यूनिवर्सिटी है। इसी तरह आप सीट देख सकते हैं जो फ्री सीटें हैं और जो पेड सीटें हैं, ये देखिए टोटल कितनी सीटें हैं। तो आप अपने अनुसार जो आपका सब्जेक्ट होगा उसके अनुसार आप देख सकते हैं सीटें। ये पीएचडी के लिए वगैरह सब के लिए सीटें दी गई हुई हैं। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। सूचना महत्वपूर्ण है, मैंने आपको दी। और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो थैंक यू सो मच.